बारत माता की अक्षरा क्रमाम, लोन कंकुडा, अन्नी रंगा लालो, अन्सा लालो अग्र गामो लैना, आंधर प्रदेश प्रजाला कू सुपकांग शालू पद्मभूशन, दलित रत्नम, कवी कोकिला गुर्रम जशुवा, जन्मीन चीना गुटूर जिल्ला प्रजाला कू नमस्कारम महा कवी टिकन्ना, जन्मी चीना गुटूरू का, मारियू गुटूर प्रजाला कू नबश्कारम आप सभी जितनी संग्जामे इस उत्सा से यहां जुटे हैं, वो अभिभूत करने वाला है आपके इस प्यार को मैं अपने सर आँखो पर लेता हूँ आपका यही प्यार यही शने मुझे निरंतर आपके लिए काम करने की प्रिर्णा देता है साथियों, गुंटूर के आप सभी जन राष्ट निर्मान के पहरी है और उद्यम की उर्जा से भरपूर है मैं आज यहां से महान स्वातंत्र सेनानी, भाविलाला, गोपाला कुष्णिया, नयुदम्मा जैसी गुंटूर की सभी विभूतियों को भी नमन करता हूँ भावियों और बहनों, गुंटूर में ही अमरावती है, जो सद्यों से भारतियों की आस्ता और भारत के आध्यात्व का एक बड़ा केंद्र रही है अब तो अमरावती नए आंध्रपदेश और नए भारत की भी उर्जा का केंद्र बन रही है केंद्र सरकार ने भी अमरावती को रदय योजना के तहट हैरिटेज सीटी के रूप में चैनित किया है ताकि यहां के परुनारी महत्व के संस्तानों को समरक्षीत और विक्षित किया जा सके यह स्थान आंध्र का अक्षपड भी कहा जाता है जहां जगर जगर से युवा अपने भविश्य के सपनों को पूरा करने के लिए आते हैं मैं यहां के नवजवानों और विशेशकर इस लोगसभा चुनाओं में पहली बार बोट डालने वाले युवाओं को बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूं हम लोग देश सेवा के अनेग माध्यमों को चुनते हैं और हर रास्ते पर समर्पित भाव से कारे करते करते देश सेवा का संतोस लेते हैं देश सेवा के अनेग मार्ग है अनेग माध्यम है उन सब मार्ग और माध्यमों में सरकार भी एक माध्यम है जिनके पास सरकार की जिम्मेवारी है वो उस माध्यम से देश सेवा कर रहे हैं और जिनके पास सरकार की जिम्मेवारी नहीं है ऐसे लाखो कार करता अपने अपनी प्रद्धती से देश सेवा समाज सेवा में कभी पीछे नहीं हडते हैं कुछ लोग चुनाव परणामों के प्रभाव से अभी भी बाहर नहीं निकल पाए हैं यह उनकी मजबूरी है हम हमारे लिए चुनाव का अध्धाय समाप्त हो चुका है हमारे लिए तो 130 करोड देश स्वास्यों की सेवा करने का यह अध्धाय प्रारंब हो चुका है दिल्ली मैं भी एक मजबूत सरकार देश स्वास्यों ने बनाई है और आंदर प्रदेश ने भी शिमान जगन रेडी जी की सरकार को बनाया है मैं जगन रेडी जी को भी अनेक अनेक शुब कामनाय देता हूँ और वे भी अपने सपनों के अनुसार अपने संकल्प के अनुसार आंदर को आगे बढ़ाने में पीछी पाने नहीं करेंगे और मैं विश्वाद दिलाता हूँ आंदर के लोगों को कि भारत सरकार आंदर के नागरीकों की भलाई के लिए आंदर के विकास के लिए पूरी तरा से संकल्प बद्ध हो करके आपके साथ खड़ी रहेगी एन्निकल्व आई पोयाई एन्निकल्व फलतालु वेलुवडड़ाई आयना कोडा चाला मंदी नायकुलु पार्टीलु नेतिकी सैतों आ एन्निकल्व फलताली एक प्रभावन उन्टी बैटिक रालेक पोतुर नारु आयते भार्थिय जन्ता पार्टीक सम्मन इचनट्वाद वर्कू कोडा प्रती योक्क स्वासा प्रजा सेवके अन्कितव वेनटवण्टी संदर्भनलों केंध्रों सैतों प्रजलु वकक सुस्तिर्वेनट्वण्टी प्रभुत्वानिकी आसिर्वादव मायोक लक्षियों संकल्पों प्रजा सेव की प्यद्ध पीट वेस्तु मुंदुक वेल्लडवें जेप्पि मी अंदर की तेली जेस्तु नानु आंदर राष्ट्रुल सैतों जगन मोहन रेडिगारु मुख्यमंत्र का बाध्यतल चेपट्ट्यारु वारिकिना अभिनांदन तेलिपुतु प्रजा संक्षेमा प्रजा हितपालन नी प्रजल कंदिवालियां जेप्पि वारिकिने तेली जेस्तु नानु अदे विदंगा आंदर राष्ट्र अभिपृद्ध की भार्तिय जेन्ता पाटी एप्पडु कोडा कट्ट बड़ी उन्नट वंटी संदर बल्लो ये विदंगा नैना ये रकंगा कावालनना आरकंगा आंदर राष्ट्रान नी की संपूर्ण साकारा नी अन्दिन्स्तान क कि मैं संसित धंगा उनना हूं आंद्र प्रदेश कि अनंत संभावनाओं का प्रदेश है कि खेती से ले करके विज्ञान तक कि इनोवेशन से ले करके स्टार्ट अप तक अनेक छेत्रों में आंद्र एक नए आंद्र की दिशा में आगे बढ़ सकता है और हम जब नए भारत की कलपना ले करके चलते हैं तब हर राज्य भी नए सपने नए संकल्पों के साथ आगे बढ़े और उसी प्रकारते हमारा आंद्र भी आगे बढ़े और तब जा करके हम नया भारत का निर्मान कर पाएंगे और इसलिए सबका साथ सबका विकारत जिसमें राज्यों का भी साथ जन सामान्य का भी साथ और राज्यों का भी विकारत जन सामान्य का भी विकारत इस संकल्पों को हम चरितार्थ करने की दिशा में बढ़ रहें आंदर राष्ट्र प्रजलू, विज्णा वंतुलू, अदे विदंगा वारू, चाला मुंदुक वेसेट्वांटी, साहस्वं चेगलगी नट्वांटी वारू मरिवार्नी चूसनाटलाई ते, रैतुलू देगिनुटी, शास्वेत्तलू दाका, इराष्ट्रों लो, उन्नट्वांटी विश्यमान अंदर की तेल्सु, स्टार्टप नुँटी, टेक्नोलुजी नी, मुंदुक दीशकेलेट्वांटी, शास्वेत्तलू उन्नट्वांट जो लोग चुनाव में अलग विचान रखते थे, अब चुनाव समाप्त होने के बाद, चर्चा ये कर रहे हैं, कि देश में अपेक्षाएं, आकांचाएं बहुत बढ़ गई हैं, मोदी क्या कर पाएंगे, मैं मानता हूं, कि देश के सामान में, मन्वी में अपेक्षाएं बड़े, कुछ कर गुजरने की इस्षा हो, अउसरा की तलास हो, वो देश की प्रगति के लिए एक उत्तम अउसर माना जाना चाहिए, और आज देश में, राज्यों में, इलाकों में, तैस्चिल में, जो नई-नई आकांचाएं जग रही हैं, उसे मैं भारत का सौभाग्य मानता हूँ, उजवल भविषे की गारंटी मानता हूँ, एन्निकल संदर्गोंलों वेर वेरू, आलोचन विधानालू, उन्नटवण्टी वार अंदरू सहितों, इव्वाल आलोचनलों पड़्डारू, निजंगा, इन्त पेद्द, आधिकें तोटी भार्तिय जन्ता वास्तमू, आईते इव्वालने तेली जेस्तनानू, मीद्वारा, इसभामुकंद्वारा, खच्चितंगा, प्रजलू मेचेट वन्टी, वोक पालननी, भार्त देशान कंदिस्तावन जेपि मी अंदर की कोड़ तेली जेस्तनू, आपकी ये भावनाए, आपका ये उत्सा आपका ये जोश, मैं भली भाती समझ रहा हूँ, आज एक ऐसी पल है, आओ हम सब भारत के प्राक्रमी भीरों को नमन करें, सर जुका करके नमन करें, आज चूरू की धरती से, मैं देश वासियों को विश्वास दिलाता हूँ, कि देश सुरक्षित हाथों में है, भाई और बहनों, साल 2014 में विजय संखनाद युवा संगम के दोरान, मैंने मेरे दिल की बात, आप सब के सामने रखी थी, मैं 2014 की बात कर रहा हूँ, और मेरी आत्मा कहती है, आज का दिवास उसे फिर से दोराने का दिवस है, अड़ चुरू की धरती से मैं देश वास्यों को फिर से एक बार, 2014 के मेरे इंशब्दों को, महभारती के विरों को नमन करते हुए, आज मैं फिर से दोरा रहा हूँ, सोगंद मुझे इस मिट्टी की, सोगंद मुझे इस मिट्टी की, मैं देश नहीं मिटने दूँगा, मैं देश नहीं रुकने दूँगा, मैं देश नहीं जुकने दूँगा, सोगंद मुझे है मिट्टी की, मैं देश नहीं मिटने दूँगा, मैं देश नहीं रुकने दूँगा, मैं देश नहीं जुकने दूँगा, मेरा वचन है मेरा वचन है भारतमा को मेरा वचन है भारतमा को तेरा सीस जुकने नहीं दूंगा सौगन्द मुझे इस मिट्टी की मैं देश नहीं मिटने दूंगा जाग रहा है देश मेरा जाग रहा है देश मेरा हर भारतमासी जीतेगा सौगन्द मुझे इस मिट्टी की मैं देश नहीं मिटने दूंगा हमें देश वासियों हमें फिर से दोहराना है और खुद को याद दिलाना है न भटकेंगे न अटकेंगे कुछ भी हो हम देश नहीं मिटने देंगे सौगन्द मुझे इस मिट्टी की मैं देश नहीं मिटने दूंगा मैं देश नहीं रुकने दूंगा मैं देश नहीं जुकने दूंगा साथियों देश से बढ़ कर कुछ नहीं होता देश की सेवा करने वानों को देश के निर्वान में लगे हर व्यक्ति को आज के इस महत्मपुन दिवस पर फिर एक बार ये प्रधान सेवग नमन करता है कल आपने भी देखा होगा कि आजादी के सत्तर वर्ष बात राष्ट रक्षा के लिए प्रान नियुच्छावर करने वाले हमारे अमर शहीदों की याद में देश को राष्ट्रियस समर समारक समर्पित किया गया नेशनल वार मेमोरियल राजस्तान के लिए और खास तोर पर चुरू जुझनू और सी करके इस पूरे इलाके के लिए तो ये इसलिए भी अतिक अहम है क्योंकि आप सभी ने अनेख सपूत देश को समर्पित किये हैं यहां के हजारों नौजवान सीमा पर राष्ट्र रक्षा में डटे हुए है और इसलिए आपका सम्मान आपकी सेवा मेरे लिए बहुत महत्वपून है साथियों आपके इस प्रधान सेवग ने शहीदों के परिवारों से पूर्वस सहिनिकों से वन रैंक वन पेंशन को लागू करने का भी वादा किया था मुझे खुशी है कि चूरू और राजस्तान के हजारों परिवारों सहीद देश भर के बीस लाग से अधिक सहिनिक परिवारों को वन रैंक वन पेंशन का लाब मिल चुका है इस योधना के लागू होने के बाद हमारी सरकार 35,000 करोड रुपिये यह हमारे भोजी परिवारों को वित्रित कर चुकी है साथियों पिछले दो दिनों से देश के अनेग भागों में लॉकडाउन कर दिया गया है राज्य सरकार के इन प्रयासों को बहुत गंबीरता से लेना चाहिए हेल्थ सेक्टर के एक्सपर्स और अन्य देशों के अनुभवों को ध्यान में रखते हुए देश आज एक महत्वपून लिलने करने जा रहा है आज रात आज रात बारा बजे से पूरे देश में ज्यान से सुनिये पूरे देश में आज रात बारा बजे से संपूर्ण देश में संपूर्ण लॉकडाउन होने जा रहा है हिंदुस्तान को बचाने के लिए हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए आपको बचाने के लिए आपके परिवार को बचाने के लिए आज राज बारा बज़े से गरों से बहार निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही है देश के हर राज्य को हर केंद्र सासिक प्रदेश को हर जिले हर गाउं हर कस्पे हर गली मौले को अब लॉकडाउन किया जा रहा है ये एक तरह से कर्फ्यू ही है जनता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बात जनता कर्फ्यू से जरा जाजा सक्त कोरोना महामरी के खिलाप मिननाएक लड़ाई के लिए ये कदम अब बहुत आवश्यक है निश्चित तोर पर इन लोकडाउन की एक आर्थिक कीमत देश को उठानी पड़ेगी लेकिन एक एक भारतिय के जीवन को बचाना आपके जीवन को बचाना आपके परिवार को बचाना इस समय मेरी बारत सरकार की देश की हर राचे सरकार की हर स्थानिय निकाई की सबसे बड़ी प्रात्विक्ता है और इसलिए मेरी आपसे प्रारतना है और मैं हाद जोड़ के प्रारतना करता हूँ कि आप इस समय देश में जहां भी है वही रहे अभी के हालात को देखते हुए देश में ये लोकडाउन 21 दिन का होगा तीन सबसा का होगा और जब मैंने पिछली बार आपसे बात की थी तब मैंने आपसे कहा था कि मैं आपसे कुछ सबसा मांगने के लिए आया है आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए, हर परिवार के लिए बहुत ही महत्वपूर है हेल्थ एक्सपर्स की माने तो कोरोना वाइरस की संक्रमन साइक्ल तोडने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत एहम है अगर ये 21 दिन नहीं संबले तो देश और आपका परिवार 21 साल पीछे चला जाएगा अगर ये 21 दिन नहीं संबले तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाएगे और मैं ये बात एक प्रधान मंत्री के तोर पर नहीं आपके परिवार के सदस्य के नाते कह रहा हूँ इसलिए बाहर निकलना क्या होता है ये 21 दिनों के लिए भूल जाएगे गर में रहे गर में रहे और एक ही काम करे कि अपने घर में ही रहे थाल निएा इसलिए उनल पूल लूल और में रहे बाहीं के